Hello doctor.
दौड़ती भागती जिंदगी में रखिए अपनी सेहत का ख्याल। बीमारियों की असल जड़ से उनके उपचार तक। जानिए विशेषज्ञों की राय के साथ अपनी बीमारियों का सही उपचार।
Hello doctor.
Hello doctor कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। शरीर को पूरी तरह से स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी है ओरल हाइजीन यानी कि मुंह की सफाई। लेकिन इसके बावजूद भी कई बार हम मुंह व दांतों के रोगों से ग्रसित हो जाते हैं। इसीलिए आज हेलो डॉक्टर कार्यक्रम में हमने विषय रखा है मुंह व दांतों के रोग, लक्षण, बचाव व उपचार। और इस विषय पर विस्तार से जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं डेंटल कॉलेज शिमला से डॉक्टर विनय भारद्वाज, जो कि विभागाध्यक्ष हैं। डॉक्टर साहब, आज हम कार्यक्रम में आपका स्वागत करना चाहेंगे हेलो डॉक्टर में, और अपने तमाम दर्शकों को बता दें कि यह है लाइव फोन इन कार्यक्रम। अगर इस विषय से संबंधित आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर्स आप नोट कर लीजिए। हमारा फ़ोन नंबर है two eight zero zero one double seven, दूसरा फ़ोन नंबर है two eight zero zero one double one seven eight और एस टी कोड रहेगा ज़ीरो वन डबल सेवन। और इससे पहले कि हमारे तमाम दर्शक अपने सवाल पूछना शुरू करें आपसे, उनका सवालों का सिलसिला शुरू हो, थोड़ा सा जानना चाहेंगे, ओरल हाइजीन हमने शब्द सुना है और लोग क्या सोचते हैं कि अगर उन्होंने ब्रश कर लिया है या कुल्ला कर लिया है तो शायद वो दांतों के रोगों से बच गए हैं, उन्होंने पूरी तरह से अपने दांतों की सफाई कर ली है। तो एक्चुअल में ओरल हाइजीन है क्या?
ओरल हाइजीन आप मुंह और जो उसके इंटरनल स्ट्रक्चर हैं, जैसे दांत, जीभ और होंठों का अंदरली हिस्सा, उसका जो स्वास्थ्य है उसको कैसे ठीक रखना है हमने, उसी का जो नाम जो है वो ओरल हाइजीन है।
जी। हम्म। जी।
तो ओरल हाइजीन रखने के लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक है कि मुंह को साफ़ रखा जाए।
हम्म।
मुंह को साफ़ रखने के लिए यूजुअली जैसे हम टूथब्रश करते हैं या खाना खाने के बाद कुल्ला कर लेते हैं या इंटरडेंटल, आजकल नई चीज़ें हैं जैसे इंटरडेंटल ब्रशेज वगैरह वो यूज़ करते हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म,
तो दो तीन तरीके से से जो है वो हम मुंह की ओरल हाइजीन मेंटेन करते हैं।
जी। तो ब्रश जो हम करते हैं कितनी बार करना चाहिए और किस तरह से करें? कई लोग 10-10 मिनट तक ब्रश करते रहते हैं, वो कितना सही है या कितना हानिकारक है, थोड़ा सा बताइए।
अब ब्रशिंग करना एक बहुत महत्वपूर्ण जो हिस्सा है हमारी ओरल हाइजीन मेंटेन करने का।
जी।
ब्रशिंग में हम आ, मैं अभी एक मॉडल के माध्यम से दर्शकों को बताना चाहूँगा। ये एक मॉडल है, इसमें टूथ ब्रश है इसके ऊपर पेस्ट लगा के दांतों के सभी हिस्सों को कवर करें।
हम्म, हम्म। जी।
जैसे ये दा, दांतों के बाहर वाला हिस्सा है इसमें थोड़ा सा लगा के इसको इस तरह से करके सभी दांतों का अंदर और बाहर वाला हिस्सा जो है इनको क्लीन करें ऊपर से नीचे नीचे करें और दूसरे भी नीचे वाले दांतों को भी अंदर और बाहर दोनों सभा उसके सरफेसेस हैं उनको क्लीन करें।
हम्म, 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 हम्म। जी। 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 ऊपर से नीचे की तरफ को। हम्म, हम्म, बिल्कुल। जी।
जो दांतों का ब्रशिंग का जो फ्रीक्वेंसी है कितनी बार करें तो बहुत सारे लोग कई बार एक बार करते हैं दो बार करते हैं तीन बार तो यूजुअली जो रिकमेंडेड है वो दो बार ब्रशिंग करनी चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म।
सुबह जब ब्रेकफास्ट कर लेते हैं उसके बाद और रात को सोने से पहले।
जी। जी।
और एक और प्रश्न होता है कि बहुत सारे कई बार ये होता है कि कितनी बार हम लोग जो है कब ब्रश चेंज करें।
जी।
तो ब्रश को अगर हम सही ढंग से करें जैसे मैंने बताया दो मिनट तक ब्रशिंग करें तो दो या तीन महीने तक जो है वो ब्रश ठीक ढंग से काम करता है।
हम्म। जी।
उसके बाद जो टूथब्रश के जो ये ब्रिसल्स होते हैं ये फ्री अप हो जाते हैं टेढ़े हो जाते हैं।
बिल्कुल।
तो उस दौरान अगर हम इसको यूज़ करेंगे ब्रशिंग करेंगे तो दांतों की सफाई करने की बजाय जो है वो दांतों और मसूड़ों को नुकसान करता है।
हम्म, हम्म। जी। तो जैसे ही अ, इसके उम, जो अ, ब्रिसल्स आपने कहे ये टेढ़े हो जाते हैं, तो हमें इसको छोड़ देना चाहिए।
तो हाँ दो से तीन तीन महीने यूज़ करने के बाद जो है हम ब्रश को जो है वो चेंज कर सकते हैं।
जी, अगर हम बात करें दांतों के रोग की, बहुत ज़्यादा लोग जो है परेशान रहते हैं दांत दर्द से, चाहे बच्चे हों, चाहे बूढ़े हों, चाहे जवान हों। अ, तो वो सोचते हैं कि अगर दांतों का दर्द ना हो तो खाने-पीने का आनंद हम ले सकते हैं। तो दांतों के रोग कौन-कौन से हैं, उनके बारे में थोड़ा-सा बताइए?
अब दांतों के जो रोग हैं मुख्यतः उनको हम चार भागों में डिवाइड करते हैं।
जी।
जो सबसे इम्पोर्टेंट सबसे जो प्रेवलेंट जो डिजीज़ है वो है दंत क्षय रोग डेंटल केरीज या जिसको हम दांतों में कैविटी कहते हैं तो वो सबसे इम्पोर्टेंट है।
जी। हुँ, हुँ। जी।
अब होता कैसे है जब दांतों को प्रॉपर तरीके से ब्रशिंग ना करें या खाने वगैरह का जो चिपकने वाले पदार्थ ज़्यादा यूज़ करें जब उनको हम क्लीन नहीं कर पाते तो वो दांत की सतह पे चिपक जाते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
और मुंह में बैक्टीरिया बैक्टीरिया जैसे उनके जीवाणु होते हैं वो उस खाने के ऊपर एक्ट करके एसिड बनाते हैं और वहाँ पे सड़न पैदा हो जाती है।
हुँ, हुँ, हुँ। जी।
तो हम ये देखेंगे कि उसमें दांत में एक छोटा सा काला धब्बा पैदा हो जाता है जिसे हम डेंटल केरीज कहते हैं।
हुँ, हुँ। जी।
तो यह दांत के सड़न की शुरुआत, तो इसे हम डेंटल केरीज कहते हैं।
हुँ, हुँ। जी। जी।
दूसरी जो बीमारी है वो होती है मसूड़ों की बीमारी या पेरियोडोंटल डिजीज़ या पायरिया।
हुँ, हुँ। हुँ।
कई बार पेशेंट कंप्लेंट करता है कि उसके मुंह में बदबू आ रही है या दांतों में सूजन है या दांत जो है वो थोड़ा उसको लगता है कि दांत ढीले हो रहे हैं, खाना खाने में भी उसको दिक्कत हो रही है, तो उस केस में वो जो है वो पेरियोडोंटल डिजीज़ या डेंटल के जो मतलब सपोर्टिंग स्ट्रक्चर है उसमें थोड़ा जो लूज ढीलापन आ जाता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। यानी कि पायरिया की वजह से होता है ये सारा का सारा, जो मसूड़ों में ढीलापन आता है।
हाँ, पायरिया जी जी पायरिया का मुख्य कारण वही है कि दांतों में जब इन्फ्लेमेशन ज़्यादा होती है तो जो सपोर्टिंग स्ट्रक्चर है वो वीक हो जाता है।
जी। जी।
तीसरी जो डिजीज़ है वो है माल अक्लूजन या टेढ़े मेढ़े दांतों की प्रॉब्लम।
हुँ, हुँ।
ये भी काफ़ी कॉमन है।
इसमें एक तो अनुवंशिकता जेनेटिक्स की वजह से होता है, दूसरा बाद में जब थोड़े एल्डरली हो जाते हैं या कोई दांत अपने जगह नहीं आ रहा तो वो दूसरे दांतों को डिस्प्लेस कर देता है, उसको माल ऑक्लूजन कहते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
चौथी जो सबसे प्रिविलेंट डिजीज़ या जो मुंह या इसके स्ट्रक्चर्स हैं, हमारा जो गाल है उसका अंदर का हिस्सा है, वो है ओरल कैंसर।
जी।
वो भी लोगों में होता है, जैसे कोई पान टोबैको खाते हैं या कुछ सुपारी वगैरह खाते हैं, या कई बार ऐसा होता है कि मुंह में शार्प टूथ, तीखा दांत होता है, उसकी वजह से भी कांस्टेंट इरिटेशन से वो या चीक या जो हमारा जीभ है उसको काटता रहता है, उसके काटने से जो है वहाँ पे कांस्टेंट इरिटेशन से लेटर ऑन ये मैलिग्नेंट या मैलिग्नेंसी के रूप में परिवर्तित हो जाता है।
हम्म। हम्म। जी। जी। जी, तो अगर शुरुआत में ही लक्षणों को पहचान लिया जाए तो बीमारी को रोका जा सकता है।
जी।
कहते हैं कि अ, बचाव ज़्यादा अच्छा होता है। किसी भी इलाज से पहले अगर थोड़ा बहुत प्रिकॉशन हम यूज़ कर लें तो बड़ी बीमारी से बचा जा सकता है और बहुत जल्द वो रिकवर भी हो जाता है।
प्रिवेंट।
तो शुरुआत करेंगे, जैसे कि आपने कैंसर की बात की कि अगर अ, बहुत सारी चीज़ें आपने बताई, तो इसके लक्षण क्या होते हैं? शुरुआत में कैसे हम पता करें कि ये वाले सिम्टम्स हैं तो ये चीज़ अ, हमें हो सकती है, तो कैसे बचाव रख सकते हैं हम?
अभी जैसे आपने प्रश्न किया कि मुंह का कैंसर, मुंह का कैंसर का मैंने रीज़न बताया, कारण बताया कि किस किस कारण से होता है।
जी।
जैसे टोबैको यूज़ करेंगे, पान, गुटखा, उसमें सबसे पहले जो हमारी गाल की जो अंदर की सतह या अंदर की जो म्यूकोजा होती है उसमें वाइट सफ़ेद या कोई सफ़ेद दाग आ जाएगा, रफ सरफेस दाग आ जाएगा, पाँच छः महीने तक अगर वो ठीक ना हो, या कोई रेड रेड स्पॉट, वो भी ऐसा कोई अल्सर, ऐसा कोई जख्म जो काफ़ी समय से जो है वो है, वो ठीक रिकवर नहीं हो रहा है, तो उस विषय में हमें या पेशेंट को जांच करवानी चाहिए कि क्या कारण है।
हम्म। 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 रिकवर नहीं हो रहा है। जी। ठीक है। हम्म।
तो अगर जितना अर्ली होगा, जितनी अर्ली उसकी हम ट्रीटमेंट शुरू करेंगे, उतना जल्दी उसका उपचार भी पूर्णतः हो सकता है।
जी, आपने तीसरे नंबर पे बताया था दांत जो है वो टेढ़े-मेढ़े हो जाते हैं। तो अनुवांशिकता आपने बताया था कि अ, हेरिडिटी अ, का बताया था कि पीछे से चला आता है और अगर हम इनको ठीक करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं ठीक?
टेढ़े मेढ़े दांतों की समस्या है जो माल ऑक्लूजन है, इसमें एक प्रशिक्षित जो दंत चिकित्सक ऑर्थोडोंटिस्ट हैं वो इसको पहले इवेल्युएट करते हैं, उसका नाप लेंगे, उसमें देखेंगे कि रीज़न क्या है। अगर उसमें कोई कई बार होता है जॉ साइज़ छोटा है और दांत का साइज़ बड़ा है, तो उस तरीके से वो करके दो तरीके होते हैं इसके। एक होता है रिमूवेबल अप्लाइंसेस जिसको पेशेंट उतार चढ़ा सकता है, दूसरा होता है फिक्स्ड अप्लाइंसेस, ब्रेसेस।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये दोनों तरीके ये डिसाइड करके कि कौन सी हमने ट्रीटमेंट मोडेलिटी लेनी है, क्या कॉज है उसका माल माल ऑक्लूजन का, टेढ़े मेढ़े दांत का, उस विषय पर निर्भर करते हैं कि हम इस तरह कैसे आगे प्रोसीड करें।
हम्म। जी, तो साइड इफ़ेक्ट भी हैं इसके या नहीं हैं? क्योंकि कई बार पेशेंट जो है वो डॉक्टर के पास जाने से डरता है कि अगर हम अपने ये वाले दांत निकलवा देंगे, बाद में क्या पता हमें कुछ और प्रॉब्लम ना आए। तो बहुत सारी भ्रांतियाँ रहती हैं लोगों के मन में, तो उसका कुछ निदान करना चाहेंगे आप?
नहीं, जब भी कोई भी मरीज़ हमारे पास आता है तो हम उसका प्रॉपर डायग्नोसिस करते हैं। जैसे अगर पेन के साथ आया, जैसे मैं अभी बताना चाहूँगा, जैसे डेंटल केरीज है तो सबसे ज़्यादा उसका कारण एक तो पेशेंट हमें बताएगा कि दांत में कैविटी है, इसमें खाना फंस रहा है, स्मेल आ रही है या जो भी बदबू है।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
तो उस में दो तीन तरीके होती हैं। जैसे दांत की दो लेयर होती है, ऊपर वाली सख्त जो होती है वो इनेमल और डेंटिन।
हम्म, हम्म। जी।
तो उसमें डेंटल केरीज या कहाँ तक जो है बैक्टीरिया ने उसमें कैविटी प्रोड्यूस कर दी है, उस पर ये निर्भर करता है कि हम क्या करेंगे।
जी।
अगर ऊपर वाली सतह तक है या डेंटिन तक है, उस विषय में हम लोग उस पेशेंट को रेस्टोरेशन करके उसको ठीक कर देते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
लेकिन अगर ये समस्या जो दांतों की जो दंत क्षय रोग है, ये डेंटिन से आगे पल्प में, पल्प मीन जो दांत का एक अंदर एक सॉफ्ट टिश्यू होता है, वहाँ तक चला जाए तो फिर उसको हम रेस्टोरेशन से ठीक नहीं कर पाते।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
उस विषय में हमें पेशेंट की रूट कैनाल ट्रीटमेंट करनी चाहिए।
जी। रूट कैनाल के बारे में आपने बताया, लोगों को कई बार पता नहीं होता है कि रूट कैनाल है क्या, तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल से बताइए। और कैपिंग भी बहुत सारे लोग करवाते हैं, तो क्यों ज़रूरी है अगर हम रूट कैनाल करते हैं तो?
रूट कैनाल हम उसी संदर्भ में करते हैं जब पेशेंट को, जैसे मैंने बताया कि जब डेंटल केरी जो है वो पल्प तक पहुँच जाए।
हम्म।
दूसरा, किसी केस में कैसा होता है कि पेशेंट को ट्रॉमा हो जाता है, उसको चोट लग जाती है ज़्यादातर आगे वाले दांतों में और टूथ फ्रैक्चर हो जाता है, तो उसमें भी हमें इंटेंशनल आरसीटी करनी पड़ती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
रूट कैनाल में जो रूट का जो पल्प होता है या जो सॉफ्ट टिश्यू है जो अंदर मांस होता है, उसको हम निकाल के उसको इरिगेट करके उसको क्लीन करके उसमें कुछ डिसइनफेक्ट डाल के उसको हम लोग क्लीन करते हैं और उसको उसके बाद इनर्ट मटेरियल से भर देते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
अगर उसमें इन्फेक्शन है तो हमें कुछ कुछ टाइम तक जो है इन्फेक्शन को थोड़ा कंट्रोल करने के लिए फिर उसके बाद उसमें आरसीटी कंप्लीट करने के बाद उसमें प्रोस्थेसिस जैसे कैप या दूसरी चीज़ें, उन चीज़ों का हम प्रयोग करके जो है पेशेंट के उस हिस्से को फंक्शनल कर देते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। ठीक है। अ, इसके बाद अगर हम आपसे जानना चाहें कि कई बार लोग कैपिंग करवा देते हैं लेकिन उसके बाद भी उनको प्रॉब्लम आती है, तो उसके क्या रीज़न रहते हैं? ठंडा गर्म लगता है तो वो क्यों लगता है, वो सेंसिटिविटी क्यों फ़ील होती है?
अब बहुत बार ऐसा होता है कि पेशेंट ने रेस्टोरेशन करवा दी, कुछ टाइम तक चलता है, उसके बाद पेशेंट उसको ठंडा गर्म लगना या दूसरी और सारी प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं, तो उस केस में उसको हम सेकेंडरी केरीज, डेंटल केरीज कहते हैं।
जी। हम्म। जी। जी।
हाँ, इसका मतलब है कि जो फिलिंग किया है दांत में डॉक्टर ने कुछ समय पहले, उसमें अंदर थोड़ा इन्फेक्शन रहता है, इन्फेक्टेड डेंटिन, और वही जो है वो वहाँ पे केरीज प्रोड्यूस कर देता है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो उस भी पर्टिकुलर केस में उसकी फिलिंग को निकाल के उसको दोबारा रिफिल किया जाता है।
हम्म। जी।
तो वो एक तरीका है कि रिफिलिंग या जैसे सेकेंडरी केरीज हो।
हम्म,
और जैसे आपने बताया कि कई बार कैप लगाने के बाद, आरसीटी करने के बाद भी पेशेंट को दर्द हो जाती है, तो ये भी कई बार होता है कि दोबारा वहाँ इन्फेक्शन या बैक्टीरिया वहाँ पे इन्फेक्शन, जीवाणु इन्फेक्शन पैदा कर देते हैं।
हम्म। हुँ, हुँ।
तो उस केस में पेशेंट का हमें कैप रिमूव करके उसका री आरसीटी करने करना पड़ता है, दोबारा उसको डिसइनफेक्ट करके।
जी। यानी कि कोई भी अगर समस्या आती है, अगर आपने एक बार आरसीटी करवा ली है, कैपिंग करवा ली है, तो हमें डॉक्टर से सलाह मशवरा ज़रूर करना चाहिए।
आ, मैं यही एडवाइस करूँगा कि छः महीने में जो है, चाहे हमारी ओरल हाइजीन अच्छी है, फिर भी हमें, हम जीवाणु बहुत छोटे मतलब माइक्रोस्कोपिक होते हैं, उनके बारे में हम क्या कुछ, तो उस विषय में है कि हर छः महीने बाद जो है दंत चिकित्सक के पास एक नॉर्मल चेकअप करवा लें।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो जो जो डिजीज़ हैं प्रिवेंटिव, जो प्राइमरी प्रिवेंशन से हम ठीक कर सकते हैं, तो हमें आगे वाली सेकेंडरी, टर्शरी प्रिवेंशन, आरसीटी, इन चीज़ों से बचा जा सकता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
एक छोटा डेंटल केरीज को एक हम फिलिंग से ठीक कर सकते हैं, अगर ना करें तो एंड में तो उसमें फिर रूट कनाल करनी पड़ेगी, वो सारी चीज़ें उसमें इंटरवेंशन करनी पड़ेगी।
हुँ। हुँ, हुँ। जी। अ, कई लोग ये इस समस्या से भी जूझते हैं, वो देखते हैं कि अ, दाँत जो है बीच में से उनका क्रैक हो गया, टूट गया, बाकी सभी दाँत अच्छे से हैं और चेहरे की सुंदरता को दाँत ही अ, जो है और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। वो नहीं चाहते कि बीच-बीच में से दाँत टूट जाएँ। तो क्या वजह है ये दाँत क्यों टूटते हैं और कैसे अ, इसको बचाया जा सकता है?
आ, दांतों का टूटना, और जैसा कि पहले मैंने बताया कि कई बार ऐसा होता है कि जो क्राउन पोर्शन है, जो ऊपर वाला हिस्सा जो है वो टूट जाता है, और उसमें ये होता है कि जो रूट स्टम्प हड्डी के अंदर रह जाती है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो उसमें दो तीन ऑप्शंस हैं। एक तो हम लोग दांत को वो करके
हुँ, जी अ, आपके इस सवाल का जवाब जानेंगे। फ़िलहाल एक फ़ोन कॉल है, बात करते हैं अपने अ, दर्शक से। हेलो। हेलो।
हेलो नमस्कार जी।
जी, नमस्कार, अपना परिचय दें।
मैं वीरेंद्र हांडा बोल रहा हूँ नारकंडा से।
जी, देवेंद्र जी पूछिए अपना सवाल।
मेरा सवाल है डॉक्टर साहब कि मेरे मुँह में कभी कभार ना छाले आते हैं अंदर से।
जी, आपका सवाल हम अच्छे से नहीं समझ पाए हैं, एक बार फिर से दोहराएँगे आप?
मेरे मुँह में ना अंदर से छाले आते हैं कभी।
छाले आते हैं इनके मुँह में।
हम्म।
जी।
मुँह में छाले आने का दो तीन कारण है। एक तो आ, कोई जैसे गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो उसकी वजह से हो जाता है।
जी।
दूसरा एप्थस स्टोमेटाइटिस होता है, जिसमें पेशेंट को स्ट्रेस स्ट्रेस इंड्यूस्ड भी एप्थस स्टोमेटाइटिस हो जाता है।
हुँ। जी।
तो और तीसरा होता है कि कोई शार्प टूथ आसपास है या कोई रेस्टोरेशन है, कोई एलर्जी हो रही है, उसकी वजह से भी एप्थस स्टोमेटाइटिस या जो मुंह के छाले होते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो इसका निवारण यही है कि सबसे पहले तो वो चेकअप करवा लें जो आसपास इनके प्रशिक्षित दंत चिकित्सक हैं, या इसमें मेडिसिन होती है, मेडिसिन का भी प्रयोग कर सकते हैं।
हुँ। जी।
इसमें ऑइंटमेंट आता है, म्यूकोपेन और इस तरह का, उसको भी लगा के वो उसको ठीक कर सकते हैं।
हुँ। हुँ।
या कई बार ऐसा होता है कि किसी भी पेशेंट में कोई जैसे विटामिन्स की कमी हो तो इसमें कम्बिनेशन म्यूकोपेन या कैनाकॉर्ट और उसके साथ साथ जो है बैकोसूल है ना, ये मेडिसिन जो है वो पेशेंट ले सकता है।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी, इन्हें अपने सवाल का जवाब मिल गया है। अपने बाकी दर्शकों से भी अनुरोध रहेगा, उनको बता दें कि आज हेलो डॉक्टर कार्यक्रम का विषय है मुँह व दांतों के रोग, लक्षण, बचाव व उपचार। इस विषय से संबंधित यदि आपका कोई भी सवाल है, आप हमें कॉल कर सकते हैं क्योंकि ये है लाइव फ़ोन इन कार्यक्रम। फ़ोन नंबर्स आपको बता दें 2800177 और दूसरा फ़ोन नंबर है 2800178। STD code रहेगा 0177। अ, हम बात कर रहे थे कि दांत बीच में टूट जाते हैं, कैल्शियम की कमी रहती है, क्या रहता है, आप उपचार बता रहे थे उसका।
आ, जैसा हम लोग अभी एक विषय पे जानकारी दे रहे थे कि दांतों के टूटने का क्या कारण है।
हुँ। जी।
दांतों का टूटने का कारण है जब डेंटल केरीज बहुत ज़्यादा एक्सटेंड हो जाती है और उसको उसका कोई उपचार नहीं करवाया जाए या जैसे जैसे मैंने बताया कि उसमें रेस्टोरेशन ना की जाए, उसमें कैप वगैरह नहीं लगाई जाए, तो वो जो ऊपर वाला हिस्सा है वो निकल जाता है, उसमें रूट स्टम्प्स बच जाते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
तो उसमें उपचार फिर वही बचता है कि पेशेंट को वो टूथ एक्सट्रैक्ट करवाना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा और उसकी जगह जो है हमें फिक्स्ड जो है प्रोस्थेसिस लगानी पड़ेगी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
इसके साथ साथ आजकल इम्प्लांट्स का भी प्रचलन है, जो इसको अफोर्ड कर सकते हैं वो इम्प्लांट भी एक बेहतरीन इसका उपचार है और उससे निदान हो जाता है, फंक्शनल हो जाता है ओरल कैविटी, तो वो सारी चीज़ें पेशेंट करवा सकता
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी, नर्सिंग बॉटल केयरिंग क्या है? अ, क्योंकि ये एक नया-सा शब्द है और जो आम बोलचाल की भाषा है, उन्हीं शब्दों का प्रयोग जो अ, हमारे अ, जो रूरल एरिया के दर्शक हैं, वो करते हैं। तो थोड़ा-सा बताइए इसके बारे में।
है। नर्सिंग बॉटल कैरीज बच्चों के होने वाली एक जो दंत क्षय रोग है, डेंटल कैरीज का एक वो हिस्सा है या प्रकार है।
हुँ, हुँ।
ज़्यादातर गांव में क्या करती हैं माएँ कि बच्चों के बॉटल में दूध डाल के उसके मुंह में डाल देती हैं और रात भर वैसे रखे रखे रहती हैं।
हुँ, हुँ। जी।
उससे क्या होता है कि दांतों में सड़न ज़्यादा हो जाती है, तो बच्चे के जो आगे के दांत हैं उसमें बिल्कुल ही ख़राब हो जाते हैं और पस पड़ जाएगी, बच्चे को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
तो मेरा इस विषय में यही आग्रह है और लोगों को यही सलाह है कि छोटे बच्चों के मुंह में कभी बॉटल ना डालें, बच्चों को ग्लास के साथ जो है वो दूध पिलाएं और कुल्ला करवाएं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
जब भी कोई चीज़ मीठी चीज़ दें, वैसे तो कम से कम दें, चॉकलेट वगैरह कम से कम दें, मैं नहीं कहता कि ना दें, दें पर उसके बाद जो है वो कुल्ला करवाएं ताकि मुंह में वो स्टिकीनेस ना आए और वो चीज़ जो है वो क्लीन हो और ये सारी डेंटल प्रॉब्लम्स जो हैं उससे उनको निदान मिल सके।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। जी। हुँ, हुँ। आपने अ, 4 तरह के रोग बताए जो दाँतों के होते हैं और उनमें से एक रोग के बारे में आपने बताया भी।
जी।
लेकिन एक सवाल है मेरे ज़हन में कि कई बार बच्चे होते हैं, उनके जो दूध के दाँत होते हैं, वो पूरी तरह से नहीं आ पाते हैं या अ, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो दूध के दाँत टूटने के बाद जो दाँत आते हैं, वो बहुत ही टेढ़े-मेढ़े से आते हैं। तो अ, अगर उनका इलाज करना है तो किस तरह से कर सकते हैं? कारण तो आपने बता दिए कि क्या है। तो वो ज़्यादा सफ़र ना करें इस बीमारी से, क्या इलाज है उनके लिए?
बच्चों के दांतों में जैसे मैं कि जैसे भी पेशेंट दांत उगना शुरू होता है, कई बार ऐसा होता है दांत की हड्डी जो है वो थोड़ी मोटी होती है, तो उसमें आने में थोड़ा टाइम लगता है।
हम्म, हम्म। जी।
दूसरा ये कारण है कि वो हड्डी में ही जो दांत जो है वो टेढ़ा मेढ़ा होता है।
हम्म, हम्म।
तो इसका उपचार है, इसको हम कैसे करते हैं, जैसे पेशेंट आएगा या जो भी हमारे हॉस्पिटल में आते हैं उनका हम एक्सरे लेते हैं। तो रेडियोग्राफ से या एक्सरे लेने से इस चीज़ का पता लग जाता है कि क्या वो दांत जो है वो ठीक तरीके से आ रहा है या कोई और दांत जो हड्डी के अंदर है उसको उसकी इरप्शन को हिंडर कर रहा है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो इस चीज़ का पता एक्सरे से लगा के फिर उसको ट्रीट करते हैं। अगर डेंटल केरीज है तो उसमें फिलिंग करेंगे, अगर उसमें कोई टेढ़ा मेढ़े दांत हैं या कोई दांत हड्डी के अंदर है तो उसको हम ऑर्थोडोंटिक प्रोसीजर से जो है वो स्ट्रेट करके उसको फंक्शनल करते हैं ताकि बाद में बच्चे को कोई प्रॉब्लम ना आए और उसकी ओरल हेल्थ और वो Dental Health जो है वो ठीक रहे।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। जी। एक और फ़ोन कॉल है, बात करते हैं अपने दर्शक से। हेलो। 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 लगता है फ़ोन कॉल कट गया है। अ, एक हेलो। हेलो जी। हेलो। जी, अपना परिचय दें। अ, जी।
हेलो नमस्कार जी। मैं मान सिंह बोल रहा हूँ सुंदरनगर से जी।
अ, मान सिंह जी, थोड़ा ज़ोर से अगर आप बोलेंगे तो आपका सवाल हम अच्छे से सुन पाएँगे।
हाँ जी।
जी।
ठीक है जी। ऐसा है जी मेरे मैंने दांत तो उखाड़े हैं और लगवा भी लिए हैं। दांत तो उखाड़े हैं और लगवा भी लिए हैं।
मान सिंह जी, आपका सवाल हम अच्छे से नहीं सुन पा रहे हैं। टीवी की वॉल्यूम आप कम करेंगे मान सिंह जी? अपने टीवी सेट की वॉल्यूम थोड़ा कम कीजिए।
हाँ जी हाँ जी।
जी, टीवी सेट से थोड़ा दूर आकर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। जी, कोशिश करते हैं कि हमारे दर्शक एक बार फिर हमसे जुड़ें और उनका जो सवाल है उसका निदान अ, आपसे मिल पाए उन्हें।
जी। जी।
अ, तो हम बात कर रहे थे अ, उन दाँतों की अ, जो अ, कुछ सवाल पूछा था हमने। <laughs>
आ, हम ये हमारा विषय था कि कुछ दांत जो छोटे बच्चों में आते नहीं हैं या डिलेड इरप्शन होती है।
हुँ, हुँ। हाँ, बिल्कुल।
हाँ, तो उसमें मैं वही कारण बताया कि एक तो कई बार जो होती है वो जो जिंजाइवा होता है वो थिक होता है।
हुँ, हुँ।
दूसरा है कि डेंटल केरीज की वजह से जो परमानेंट टूथ जो है वो केरियस हो जाता है और वो उसकी इरप्शन को हिंडर करता है।
जी।
तीसरा जो परमानेंट टीथ हैं वो टेढ़े मेढ़े बोन में आ जाते हैं, वो भी उसको हिंडर करते हैं।
हुँ, हुँ।
तो ये सारी चीज़ें जो है जब भी मरीज़ हमारे पास आता है तो उसका हम रेडियोग्राफ एक्सरे लेके हम डिसाइड करते हैं कि क्या कारण है और किस वजह से जो है वो इरप्ट नहीं हो रहा।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
उसी तरीके से हम ऑर्थोडोंटिक के दूसरे तरीके से जो उसको ठीक करने का कोशिश करते हैं।
जी। जी, अपनी बातचीत का सिलसिला यूँ ही जारी रखेंगे। एक और फ़ोन कॉल है, बात करते हैं अपने दर्शक से। हेलो।
हेलो।
जी, कार्यक्रम में स्वागत है आपका।
नमस्कार जी, डॉक्टर साहब नमस्कार।
जी। जी नमस्कार, परिचय दें अपना।
नमस्कार जी, नमस्कार।
मैं डी डी शर्मा सैरी से बोल रहा हूँ।
जी, डीडी शर्मा जी पूछिए।
Retired teacher.
जी।
हाँ।
जी, शर्मा जी अपना सवाल पूछिए।
मेरे एक छोटा सा पोता है तो उसके जो दूध के दांत है अभी एक दो एक दो तो निकले हैं ना।
जी हाँ।
लेकिन ये दांत जो है कब तक पूरे निकलने चाहिए किस एज तक? मैं ये जानना चाहता हूँ।
ओके, छोटे बच्चे के जो दांत हैं, जो दूध के दांत हैं, वो ढाई से तीन साल तक जो हैं वो मुँह में आ जाते हैं और छः साल की उम्र में उसका एक परमानेंट टूथ भी आ जाता है, जिसको हम ये सोचते हैं कि ये दूध का दांत है। तो जो दूध के दांत हैं वो ढाई से तीन साल तक मुँह में आ जाने चाहिए।
जी, ढाई से 3 साल तक जो बच्चे हैं उसके दूध के दांत मुँह में आ जाने चाहिए। और कई बार अ, ये भी भ्रांति रहती है कि जब दांत निकलने शुरू होते हैं तो बच्चों को लूज़ मोशन लग जाते हैं, तो ये कहाँ तक सही है? और अ, बच्चों के दांत ईज़िली निकल जाएँ इसके लिए कई लोग दवाई भी लेते हैं, तो लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए?
आ, जैसा हमने बताया कि जैसे टीथिंग होती है, दांत निकलना शुरू होते हैं तो अक्सर होता है कि बच्चा कोई भी चीज़ मुँह में डालता रहता है, तो ये कोई दांत निकलने की वजह नहीं है, ये है कि कोई इन्फेक्शन हो जाता है, बाहर से कोई इन्फेक्शन एक्वायर कर लेता है, वो एक रीज़न है।
हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। जी।
लेकिन दांत निकलना जो है वो इससे एसोसिएट नहीं है कि उसको डायरिया लगेगा या कोई दवाई लेने का भी कोई मेथड नहीं।
जी, जी। जी। डॉक्टर साहब एक और फ़ोन कॉल है और हमारे दर्शकों के मन में बहुत से सवाल हैं, जानते हैं उनका सवाल। हेलो। हेलो।
हाँ जी।
जी, स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
नमस्ते जी तो मैं हेलो।
जी, अपने टीवी सेट की वॉल्यूम थोड़ा कम कीजिए और टीवी सेट से थोड़ा दूर आकर बात कीजिए।
हाँ जी ज़रूरी हो गया।
जी, बोलिए सर।
तो ऐसा है जी मैंने दांत लगवाया तो दांत निकाले हैं ऊपर वाले सभी और लगवाए भी है लेकिन पानी बहुत लग रहा है उसमें ठंडा पानी लग रहा है।
जी। अच्छा, आप पानी ठंडा लगने का एक रीज़न तो ये है कि कहीं दांत में उसमें अंदर उसमें सड़न होगी, और दूसरा अगर आप ब्रश ज़्यादा अगर ज़ोर से करते हैं उससे भी कई बार दांत में कट लग जाता है। तो उस तरीके से हम ये कर सकते हैं कि आप आप आएँ डेंटल कॉलेज शिमला आएँ या आसपास आपके जहाँ भी प्रशिक्षित दंत चिकित्सक हैं उसको दिखाएँ कि क्या रीज़न है। अगर तो उसमें केरीज होगी तब तो उसको फिलिंग कर देंगे, या ज़्यादा हार्ड ब्रशिंग से, या कई बार ऐसा होता है कि जो रूट है वो एक्सपोज हो जाती है, उसकी वजह भी एक कारण है जो सेंसिटिविटी का कारण है। तो इसके लिए आपको चेकअप करवाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा और उसी तरीके से इसका निवारण हो जाएगा। अगर आपको कंटिन्यूस सेंसिटिविटी है तो एक टूथपेस्ट आता है, है ना, जैसे डिसेंसिटिव टूथपेस्ट है ना, उससे सेंसिटिविटी कम करने के लिए वो आप यूज़ कर सकते हो। सुबह शाम उसको लेके थोड़ा सा उंगली में लगा के और उस दांत पे पाँच से दस मिनट तक रखना है आपने, और उसके बाद कुल्ला कर लेना है, उसको ब्रश के साथ नहीं करना है, ठीक है ना। बहुत सारे हैं, आप मार्केट में जाओगे सेंसोडेंट के, सेंसोलिन, इस तरह का कोई भी डिसेंसिटाइजिंग टूथपेस्ट आपने उन दांतों पे लगाना है जहां आपको सेंसिटिविटी हो रही है।
जी, हम कई बार देखते हैं दांतों के बीच में एक लेयर सी जम जाती है और वो पीलापन सा आ जाता है जो देखने में बहुत बुरा लगता है, और जब उसको निकाला जाता है सफाई के लिए डेंटिस्ट के पास जाते हैं तो एक गैप सा आ जाता है, तो वो क्या है थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइए, और उसको निकालना ज़रूरी होता है या वो कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है दांतों को?
दांतों की जो लेयर जमती है वो एक नॉर्मल प्रोसेस है, लेकिन अगर उसको हम क्लीन ना करें तो उसकी वजह से धीरे धीरे उसमें कैल्सिफिकेशन आ जाती है।
हम्म। जी।
उसी कैल्सिफिकेशन को हम लोग बोलते हैं कि कैलकुलस डिपोजिशन।
जी।
तो अगर उसको हम साफ ना करवाएं तो धीरे धीरे वही कैलकुलस जो होता है it acts as source of infection, और उससे जो है मसूड़ों की प्रॉब्लम हो जाती है या रिसेशन हो जाती है, फिर पेशेंट को उसमें दर्द हो जाती है।
हम्म। hmm. हम्म। जी। हम्म। जी।
तो इसके लिए ये कि उसको छः एक महीने में जो है अपने दांतों को साफ़ करवाएं तो वो गैप भी नहीं रहेगा और दांत भी साफ़ रहेंगे और ये सारी चीज़ें जो जो मैंने डेंटल डिजीज़ के बारे में बताया वो भी नहीं होंगी।
जी। जी। जी, जी। डॉक्टर विनय भारद्वाज, आप हेलो डॉक्टर कार्यक्रम में आए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी विषय से संबंधित हमारे तमाम दर्शकों को दी, इसके लिए आपका बेहद शुक्रिया। अब अपने दर्शकों से भी चाहेंगे इजाज़त, आज्ञा दीजिए, नमस्कार।